नमस्कार आप देख रही हैं गितांश टीवी प्रस्तु थें समचार समवधाता बिंदू कुमार के रिपोर्ट का खेल डंड़ाई प्रकंड के सभी पंचात ने भाग लिया आज के मैच तसरार बनाम डंड़ाई और सोनेहरा बनाम लवाही के बीच खेला गया तसरार जीरो दो और सोनेहरा जीरो एक मैच में कबजा जमाए मौकिपर समाच सिवी नगिना सिंग ने कहा कि फुटबॉल ताक सभी दो और आज दिले में खिलाई जाएंगे राज्य सरकार द्वारा लगतार चर्णरवदत तरीके से काम कर रही है खेल से जोड़ी तमाम योजना गाउं प्रकंड राज्य और रास्टी इस तर पर जार्खंड के खिलारी अंतरास्टी पठल पर जार्खंड के खिलारी का प्रदर्शन भीतर रहा है इसलिए तमाम पंचाज से खेल रही खिलाड़ी एक दिन निश्चित रूप से राजिय इस्तर पर खेले के तत्वधान में चलता हुआ यह पंचाज तस्तरीय मुकबला और दूसरी से बहुत बना करके खेल रहे तसरार के टीम और उनके परति द्रेंदी दंडाई काफी रुझान दोनों टीमों के खिलाड़ी आपस में भाई चारा के भावना से खेलते हुए और समय बिल्कुल आकरी छोर में दोनों टीमों के खिलाड़ी खिलते हुए काफी पर्यास डंडाई की ओर से काफी अच्छा पत्तर संद्रहा दोनों टीमों का जारकन सरकार के कतोधान में आयोजन मुख मंतरी अमंतरन फुटबोल पर्तियुक्ता पंचाई के पर्खंड अस्तर ये 2022 का ये मैच चलता हुए कि सानुजविद्याले के प्रांगन में इस तरह सगें साइलाइंड से बाहर फ्रो कने के लिए मौका मिलेगा तसरार टीम को और इस तरह सगें साइलाइंड से बाहर कॉर्णर जीड खिलाडियो कुल्सा बढ़ाते हुए और इस तरह से गेज दही वी तसरार के कबजे में तैबा हॉस्पिटल डॉक्टर यासीन हेल्प केर मदरसार रोड बस स्टैंड के पास गडवा इस्तरी एम प्रसूती रोग संबंदित सेवा एम सुविधाएं अन्सी नॉर्मल डिलिवरी एम सिजीरियन बांचपन परामर्श एम उपचार विशेज चानकारी के लिए दिये गए नंबरों पर संपर्क करें